और ए के सिंह और आज फिर हम अपने ईवीएस की एनसीईआरटी को देखेंगे, यानी EVS NCERT summary देखेंगे और वो भी कौन सी क्लास की, क्लास थर्ड की देख रहे हैं। और क्लास थर्ड में हमने ईवीएस एनसीईआरटी में तो क्या देखते हैं, चलिए आज का चैप्टर देखते हैं, यानी कि नेक्स्ट चैप्टर आज देखते हैं। हम कहाँ तक कर लिए थे, हमने चैप्टर नंबर बारह तक कर लिए थे। चैप्टर नंबर तेरह देखना है, छूकर देखते हैं। छूकर देखने वाला चैप्टर है आज का। जो लोग यानी कि देख नहीं सकते उनको पढ़ने के लिए एक ख़ास तरह की भाषा का प्रयोग होता है और उसे क्या कहते हैं, ब्रेल लिपि। और ये स्टेट टेट में और you CTET में कई बार क्वेश्चन आपको देखने मिला है। इसमें क्या पूछा जाता है, एक तो ये वाला ब्रेल लिपि वाला <clears throat> और दूसरा नंबर का ये ब्रेन जो होता है, ब्रेल एक मोटे कागज़ पर एक नोक यानी कि एक नोकीले औजार से बिंदु बनाकर लिखे जाते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन, एक कागज़ पर हाथ फेर कर पढ़ जाता है उस पर क्या लिखा है, यानी कि जैसे डॉट होते हैं डॉट में। और इसमें खासकर ये वाला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा गया CTET में कि ब्रेल लिपि में छः बिंदुओं के आधार पर सब चीज़ों को डिसाइड किया गया, यानी कि ब्रेल लिपि छः बिंदुओं पर आधारित होती है। <coughs> सॉरी, तो जो छः बिंदुओं पर आधारित है और जो क्या है इसको क्या कहा जाता है, ब्रेल लिपि कहा जाता है। छः बिंदुओं पर आधारित होती है। इसको लाने वाला कौन है, तो यानी कि लाने वाले लुई ब्रेल होते हैं, यानी कि इनके लाने वाले कौन है, लुई ब्रेल। यानी कि ब्रेल लिपि लाने वाले कौन है, लुई ब्रेल हैं, जिन्होंने लुई ब्रेल जी ने क्या करा है, इस लिपि को लाए हैं। तो उनका नाम भी पूछा जाता है, यानी कि एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन और तीन क्वेश्चन सबसे ज़्यादा CTET में पूछे गए। ये वाला क्वेश्चन एडिशनल है, यानी कि ब्रेल लिपि जो है, यानी कि लुई ब्रेल कहाँ के निवासी है, जो लुई ब्रेल <clears throat> Louis Braille ने क्या बनाया, ब्रेल लिपि बनाई, और वो कहाँ के निवासी हैं, वो है निवासी फ्रांस के। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, कभी कभार इस तरह भी क्वेश्चन यानी इससे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलता है। ठीक है, तो बच्चों ये था आज का चैप्टर, यानी थर्टीन चैप्टर में आपको क्या दिया गया है, क्वेश्चन इस तरह के बताए गए हैं ब्रेल लिपि के बारे में। और तो ब्रेल लिपि के बारे में आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आपको बताना है कि ब्रेल लिपि में कोई खासकर ये वाला सबसे ज़्यादा पूछा जाता है CTET में, और एक ही वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और आजकल क्या है, CTET वाले भी बच्चों के साथ खेलने लगे, तो वो क्या कहते हैं, कथन देते हैं, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है बच्चों, और किसी भी बच्चे को CTET के प्रीवियस ईयर के पेपर चाहिए, यानी CTET के पेपर वन के प्रीवियस ईयर के पेपर चाहिए, तो वो ले सकते हैं। हर बुक की कीमत नाइन्टी नाइन रखी गई है, यानी कि दो हज़ार ग्यारह से लेकर उन्नीस तक। फिर आपके क्या है, एक रखे गए हैं बाईस, यानी इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस से बाईस, बाईस से तेईस, ये सब की, की कीमत रखी गई नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी nine. और अगर क्या है, अगर आपको ये तीनों बुक और फ्री में आपको ईवीएस की बुक भी चाहिए तो आपको 299 वाला कॉम्बो आप ले लीजिए, उसमें आपको सारी बुकें मिल जाएंगी। ठीक है बच्चों, चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर शेयर करें। Thank you.